प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रोहतांग में विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग अटल टनल का किया उद्घाटन। कहा, टनल से मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर को मिली है नई ताकत। केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने कहा, कृषि संबंधी नए कानूनों के लागू होने से मंडियों की व्यवस्था में नहीं होगा कोई बदलाव। बोले, अब किसान देश भर में अपनी फसल बेचने के लिए होगा स्वतंत्र। कृषि मंत्री जयप्रकाश दलाल ने दादरी की मंडी का लिया जायजा। बोले, किसानों और आड़तियों के हितों पर नहीं आने दी जाएगी कोई आंच। और कोरोना से मुक्त होने वालों की संख्या के लिहाज से भारत पहले स्थान पर कायम। देश में अब तक 54 लाख से अधिक लोगों ने दी कोरोना को मात। नमस्कार, मैं सुरेंद्र कुमार। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज हिमाचल प्रदेश के रोहतांग में स्थित 9.2 किलोमीटर लंबी अटल टनल का उद्घाटन किया। इस मौके पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर भी मौजूद रहे। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में आज के दिन को ऐतिहासिक बताया। उन्होंने कहा कि आज सिर्फ अटल जी का ही सपना पूरा नहीं हुआ, हिमाचल प्रदेश के करोड़ों लोगों का भी दशकों पुराना इंतजार खत्म हुआ है। प्रधानमंत्री ने कुछ दूर पैदल चलकर सुरंग का मुआयना भी किया।
बहुत ऐतिहासिक है। आज सिर्फ अटल जी का ही सपना नहीं पूरा हुआ है, आज हिमाचल प्रदेश के करोड़ों लोगों का भी दशकों पुराना इंतजार खत्म हुआ है। ये विश्व स्तरीय बॉर्डर कनेक्टिविटी का जीता जागता प्रमाण है। हिमालय का ये हिस्सा हो, पश्चिम भारत में रेगिस्तान का विस्तार हो या फिर दक्षिण और पूर्वी भारत का तटीय इलाका, ये देश की सुरक्षा और समृद्धि दोनों के बहुत बड़े संसाधन है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि इस टनल से बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को एक नई ताकत मिलेगी, जो देश की सुरक्षा की दृष्टि से बेहद खास है। उन्होंने कहा कि इस टनल से मनाली और केलोंग के बीच की दूरी 3 से 4 घंटे कम हो जाएगी, जिससे वहां के लोगों को आने जाने में सुविधा होगी।
इसकी दूरी 3-4 घंटे कम हो ही जाएगी, पहाड़ के मेरे भाई बहन समझ सकते हैं कि पहाड़ पर 3-4 घंटे की दूरी कम होने का मतलब क्या होता है। साथियों, लेह लद्दाख के किसानों, बागवानों, युवाओं के लिए भी अब देश की राजधानी दिल्ली और दूसरे बाजार तक उनकी पहुंच आसान हो जाएगी।
अटल टनल के उद्घाटन अवसर पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि ये टनल स्थानीय लोगों को साल भर कनेक्टिविटी प्रदान कर रोजगार आदि के असीमित अवसर प्रदान करेगी। उन्होंने इस टनल को सामरिक रूप से महत्वपूर्ण बताया।
बना हुआ है। मैं मानता हूं कि जहां देश की जनता को यह समर्पित है टनल, वहीं पर हमारी सीमा की सुरक्षा करने वाले सेना के जवानों के लिए समर्पित है और सीमा पर रहने वाले लोगों के लिए भी यह विशेष रूप से समर्पित है। इस टनल के बन जाने के परिणाम स्वरूप स्वाभाविक रूप से पर्यटन भी बढ़ेगा। पर्यटन बढ़ेगा तो इस क्षेत्र में रहने वाले बहुत सारे लोगों को रोजगार उपलब्ध होगा। इस क्षेत्र के संबंध में हम यह भी जानते हैं कि यहां पर जो आदिवासी भाई हैं वह दस्तकारी की कला में बड़े ही पारंगत माने जाते हैं। स्वाभाविक है, कुछ महीने तक जो ऑल वेदर कनेक्टिविटी न होने के कारण वह शेष भारत से कटे रहते थे, अब अपने दस्तकारी की चीजों को वह केवल हिमाचल प्रदेश ही नहीं बल्कि देश के किसी भी भाग में ले जा सकते हैं और वो अपना वह व्यापार बढ़ा सकते हैं।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रदेश भर के उपायुक्तों से मंडियों में धान की आवक, खरीद व उठान संबंधी विषय पर चर्चा की। उन्होंने अधिकारियों को धान की खरीद के बाद 24 घंटे के अंदर उठान सुनिश्चित करने के निर्देश भी दिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि जिन किसानों ने अभी तक मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर पंजीकरण नहीं करवाया है, कृषि विभाग उनके लिए भी व्यवस्था करें कि संबंधित किसान की फरद व ई गिरदावरी दोनों का मिलान करते हुए उनका पंजीकरण किया जा सके। मुख्यमंत्री ने कहा कि किसान अपनी फसलों को सुखाकर ही मंडियों में बेचने के लिए लाएं। धान में नमी की मात्रा 17% से 19% के बीच में होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि संबंधित अधिकारी किसी प्रकार की कोताही ना बरतें। मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार का मुख्य उद्देश्य किसानों की फसल के एक एक दाने को खरीदना है। केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने आज पलवल के भाजपा कार्यालय पर एक प्रेस वार्ता को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि कृषि संबंधी नए कानून किसानों को सशक्त, आत्मनिर्भर और आय को दोगुना करने में कारगर साबित होंगे। कृष्णपाल गुर्जर ने कहा कि कानूनों के लागू होने से मंडियों की व्यवस्था में कोई बदलाव नहीं होगा, बल्कि फसल बेचने के लिए एक वैकल्पिक व्यवस्था बनाई गई है। नए कानूनों के तहत अब किसान देश भर में कहीं भी अपनी फसल बेचने के लिए स्वतंत्र होगा। उन्होंने कहा कि केंद्र और प्रदेश सरकार की नीतियों से किसानों को आत्मनिर्भर बनने में मदद मिलेगी।
पहली वाली व्यवस्थाएं जो की तो बनी रहेगी, चाहे वो मंडी है, चाहे वो आड़ती है। सिर्फ किसान को एक वैकल्पिक व्यवस्था दी गई है, किसान को बंधनों से मुक्त किया गया। देश का अन्नदाता ये तय क्यों नहीं कर सकता कि उसकी फसल कहाँ ज्यादा में बिकेगी वहां बेचेगा? तो उसको वैकल्पिक ये मार्ग दिया गया है कि उसको देश में जहां भी उसकी महंगी फसल बिकेगी वहां उसको दिया जाए।
कृषि मंत्री जयप्रकाश दलाल ने कल दादरी की मंडियों में बाजरा व अन्य फसलों की खरीद की स्थिति का जायजा लिया। उन्होंने कि किसानों की आमदनी में बढ़ोतरी करवाना सरकार का मुख्य उद्देश्य है। कृषि मंत्री ने कहा कि किसानों और आढ़तियों के हितों पर कोई आंच नहीं आने दी जाएगी। उन्होंने अधिकारियों से ये भी सुनिश्चित करने के निर्देश दिए कि फसल खरीद के दौरान किसानों को किसी प्रकार की परेशानी का सामना न करना पड़े। उन्होंने कहा कि प्रदेश के किसानों की फसल का एक एक दाना खरीदा जाएगा और बाहर से आने वाले बाजरे की खरीद नहीं की जाएगी। कृषि मंत्री ने कहा कि बाजरे की खरीद सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम समर्थन मूल्य के आधार पर ही की जाएगी।
लक्ष्य है किसान की सारी फसल खरीदना, उसमें हम सफल होंगे। यहाँ की बाजरा की परचेज, मूंग की परचेज, कपास की परचेज अच्छी चलेगी और मंडियों को हम कमज़ोर नहीं होने देंगे, मंडियों को सुदृढ़ करेंगे। मंडियों में एमएसपी पर परचेज पहले से ज़्यादा चलेगी और किसी भी तरह का हमें सहयोग करना आ जाए, मंडियों के आड़तियों की कमाई को भी हम विशेष ध्यान रखेंगे कि जो पहले से बढ़े, पहले से कम ना हो।
कृषि मंत्री ने कहा कि कपास की खरीद अगले 2 दिनों में शुरू कर दी जाएगी। कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के जरिए कपास को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदा जाएगा। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार पूरी तरह किसानों के हित में कार्य कर रही है। कृषि मंत्री ने किसानों से नए कृषि कानूनों को लेकर किसी के बहकावे में न आने की अपील की।
किसान भाइयों से मेरी प्रार्थना है, कम रेट में ना बेचें। कपास की पूरी हरियाणा की इस बार व्यवस्था की जा रही है। इससे पहले 20-25% ही कपास खरीदती थी सीसीआई, इस बार सीसीआई से हमारी बात हो गई है, 100% कपास हरियाणा की जो है वो हम खरीदवाएंगे, पूरे रेट पर खरीदवाएंगे। डेस्परेट सेल ना करें, पूरे भाव पे बेचें।
कृषि मंत्री जयप्रकाश दलाल ने आज रेवाड़ी में मंडियों का निरीक्षण किया और अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। इस दौरान उन्होंने कहा कि किसानों की फसल को पूरी पारदर्शिता के साथ सरकार द्वारा खरीदा जाएगा। कृषि मंत्री ने कहा कि प्रदेश भर की मंडियों में बाजरा सहित अन्य खरीफ फसलों की उपज बिक्री के लिए सभी सुविधाएं मुहैया करवाई गई हैं ताकि फसल बिक्री के दौरान किसानों को कोई असुविधा न हो। उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा वर्ष 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने की दिशा में विशेष कदम उठाए जा रहे हैं।
2 दिन हुए मंडी चलते हुए, तो अच्छी व्यवस्था है। और हमारा जो लक्ष्य है हरियाणा के किसान का बाजरा खरीदने का है, बाहर के किसान का बाजरा बाहर की सरकारें खरीदें, हम नहीं खरीदेंगे। और इसके लिए अगर कोई पुराना बाजरा, गलत बाजरा या गलत डॉक्यूमेंट के तहत देने की कोशिश करेगा तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी, FIR दर्ज की जाएगी।
नारनौल में खरीफ फसलों की खरीद न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सुचारू रूप से जारी है। बाजरे की सरकारी खरीद को लेकर उपायुक्त RK Singh ने कहा कि सरकारी नियमों के तहत बाजरे की खरीद की जाएगी। उन्होंने कहा कि सरकार ने पहले से ही सरकारी पोर्टल पर किसानों का पंजीकरण करवाया हुआ है और इसी आधार पर उनकी फसलों को खरीदा जा रहा है।
सभी किसानों ने जो बाजरा बोया है उसको अपलोड किया है और उसके उपरांत हम सभी अफसरान ने, यानी कि कुछ गांव चंडीगढ़ लेवल से सिलेक्ट किए गए हैं और डीसी को, एडीसी को, एसडीएम्स को, तहसीलदारों को, डीआरओ को, सभी को अलॉट किए गए हैं और उन्होंने उनको चेक किया है और वो सही पाने पर ऊपर दोबारा भेज दिए हैं। कहीं पे अगर कोई गलती तो उसको करेक्ट कर दिया गया है और ये पूरे हरियाणा में इस प्रोसेस को फॉलो किया गया।
मंडी में फसल बेचने आए किसान बाजरे की सरकारी खरीद से काफी खुश नजर आए। उन्होंने कहा कि सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर उनकी फसल खरीद रही है और उन्हें अपनी फसल को बेचने में किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं हो रही।
जो सरकार की जो रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया है, ऑनलाइन प्रक्रिया है और सप्ताह प्रक्रिया है, मैसेज के थ्रू जो सिस्टम बना रखा है वो बहुत अच्छा लगा।
बाजरा लेके आया नारनौल मंडी में, 2150 का भाव बढ़िया है, मैं बहुत खुश हूँ, कोई परेशानी नहीं।
प्रदेश से जुड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारे साथ Facebook, Twitter और YouTube के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल को फॉलो कर सकते हैं। कोरोना से मुक्त होने वालों की संख्या के लिहाज से भारत पहले स्थान पर बना हुआ है। देश में अब तक 54 लाख से अधिक लोग कोरोना से उबर चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश में कोरोना से मुक्त होने वालों की दर 21% है, जबकि दुनिया में कोरोना से बीमारी होने वालों में भारत की हिस्सेदारी 18.6% रही है। देश में कोरोना से होने वाली मृत्यु दर बहुत कम रही है। वैश्विक स्तर पर कोरोना से मृत्यु दर 2.97% है, जबकि देश में यह दर केवल 1.56% है। देश में प्रति 10 लाख पर कोरोना से हुई मृत्यु दर दुनिया भर में सबसे कम है। कोरोना से एक दिन में मुक्त होने वालों की दर भी लगातार बढ़ रही है और ये फिलहाल 83.84% है। पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना से मुक्त हुए 74.36% मामले 10 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से हैं। इनमें सबसे अधिक संख्या महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक की है।
भारतीय बाल कल्याण परिषद द्वारा बच्चों के साहसिक कार्यों को पहचान दिलवाने और अन्य बच्चों को प्रोत्साहित करने के लिए राष्ट्रीय बाल बहादुरी पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। फतेहाबाद के उपायुक्त डॉक्टर नरहरि सिंह बांगड़ ने बताया कि परिषद द्वारा राष्ट्रीय बाल बहादुरी पुरस्कारों के लिए 15 अक्टूबर तक सिफारिशें आमंत्रित की गई हैं। इस पुरस्कार के लिए आवेदक की आयु 6 से 18 वर्ष तक होनी चाहिए और बहादुरी का कार्य 1 जुलाई 2019 से 30 सितंबर 2020 के बीच होना चाहिए। उपायुक्त ने बताया कि इस पुरस्कार के लिए भेजी जाने वाली सिफारिशों हेतु बहादुरी के कार्य का लगभग 250 शब्दों में वर्णन, जन्म प्रमाण पत्र, समाचार पत्र या पत्रिका की कटिंग, FIR अथवा पुलिस डायरी द्वारा संलग्न किया जाना अनिवार्य है। विधायक महिपाल ढांडा ने आज पानीपत में किसानों से बातचीत के बाद प्रेस वार्ता को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि सरकार ने किसानों के हितों की रक्षा के लिए नए कृषि कानून किसानों को दिए हैं, जिससे किसानों की आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। महिपाल ढांडा ने कहा कि किसानों की आय बढ़ाने और उनकी फसल का सही मूल्य दिलाने के लिए ये कानून लाए गए हैं। उन्होंने कहा कि सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर फसलों को खरीद रही है और ये MSP आगे भी जारी रहेगी। सरकार ने किसानों की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के उद्देश्य से मार्केट फीस भी घटा दी है। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री ने आड़तियों की आड़त बढ़ाने के लिए FCI को पत्र भी लिखा है, जिस पर फैसला आना बाकी है। नारनौल के उपायुक्त RK Singh ने कहा कि जिले में किसानों को बाजरा बेचने में किसी प्रकार की परेशानी नहीं होने दी जाएगी। उन्होंने कहा कि न्यूनतम समर्थन मूल्य पर बाजरा बेचने के लिए किसान अपने शेड्यूल के अनुसार मंडियों में बाजरा लेकर आएं। शेड्यूल देखने के लिए किसान fasal.haryana.gov.in website पर जाकर सूची देख सकते हैं। इसके अलावा एक दिन पहले किसानों के मोबाइल पर SMS भी भेजे जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस तरह की व्यवस्था करने वाला हरियाणा देश का पहला राज्य है, जहां शेड्यूल के अनुसार फसलों की खरीद की जा रही है। उन्होंने किसानों से आह्वान किया कि बाजरे को सुखाकर ही मंडी में लाएं ताकि इसे बेचने में किसानों को किसी प्रकार की परेशानी का सामना न करना पड़े। अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रोहतांग में विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग अटल टनल का किया उद्घाटन। कहा, टनल से मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर को मिली है नई ताकत। केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने कहा, कृषि संबंधी नए कानूनों के लागू होने से मंडियों की व्यवस्था में नहीं होगा कोई बदलाव। बोले, अब किसान देश भर में अपनी फसल बेचने के लिए होगा स्वतंत्र। कृषि मंत्री जयप्रकाश दलाल ने दादरी की मंडी का लिया जायजा। बोले, किसानों और आड़तियों के हितों पर नहीं आने दी जाएगी कोई आंच।
और कोरोना से मुक्त होने वालों की संख्या के लिहाज से भारत पहले स्थान पर कायम। देश में अब तक 54 लाख से अधिक लोगों ने दी कोरोना को मात। समाचार में आज इतना ही। नमस्कार।